LCM और HCF निकालना मुश्किल है? बिल्कुल भी नहीं। आइए इसे आसानी से समझें। टू नंबर्स का LCM and HCF find out करने के लिए थ्री डिफरेंट कंडीशंस होती हैं। पहला है जब वो दो नंबर सेम टेबल में आते हैं, जैसे फोर एंड ट्वेंटी हमारा एग्जांपल है। इसमें जो ग्रेटेस्ट नंबर होता है वही इसका एलसीएम होता है अगर ये दोनों एक टेबल में आते हैं, और जो स्मॉलेस्ट नंबर होता है वो हमारा HCF होता है। जबकि अगर ये दोनों डिफरेंट टेबल्स में आ रहे हैं तो एलसीएम फाइंड आउट करने के लिए हमें सिंपली इसको मल्टीप्लाई करना है, mean seven into three twenty one, और HCF जो है वो वन आएगा क्योंकि इन दोनों में कोई भी नंबर कॉमन नहीं है। अब हम देखते हैं जब दो ऐसे नंबर हो जिसमें एक कॉमन फैक्टर आ रहा हो, जैसे अगर हम फोर के फैक्टर बनाएंगे तो टू इंटू टू और एटीन के बनाएंगे तो टू इंटू नाइन, तो इसमें एक कॉमन फैक्टर आ रहा है टू, वो हमारा क्या आ जाएगा इसका HCF। और एलसीएम कैसे निकालेंगे, जो दो कॉमन फैक्टर, दोनों में एक कॉमन फैक्टर है उसको लिखेंगे और बाकी रिमेनिंग को हम क्या कर देंगे multiply two into nine eighteen, और फाइनली इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा HCF आएगा।